हरिद्वार में एक से बढ़कर एक आश्रम है जो पूरी दुनिया में अपनी पहचान रखते हैं, लेकिन इन आश्रमों में से कुछ की राजनीति भी कमोबेश उतनी ही बड़ी है। बता दें, बीते सालों में आश्रमों की बेशकीमती संपत्तियों को हथियाने के एक से बढ़कर एक मामले सामने आए हैं, जो समाज में चर्चा का विषय बन रहे हैं। ताजा मामला हरिद्वार के एक आश्रम की संपत्ति को हथियाने में नाकाम रहने पर कथित रूप से वकील से साधु बने एक व्यक्ति द्वारा साध्वी के साथ अंतरंग वीडियो और अश्लील मैसेज को वायरल किए जाने का है। बता दें 27 अक्टूबर को एक साध्वी द्वारा अशोक कुमार वर्मा निवासी मिर्जापुर के खिलाफ बहला फुसलाकर उसके साथ दुष्कर्म कर अंतरंग वीडियो और अश्लील मैसेज वायरल करने के संबंध में थाना कनखल में मुकदमा पंजीकृत कराया गया था। इसकी विवेचना क्षेत्राधिकारी नगर जूही मनराल द्वारा की जा रही है। इसमें अभियुक्त अशोक कुमार वर्मा और पीड़ित साध्वी दोनों स्वर्गीय स्वामी नित्यानंद के आश्रम में रह रहे हैं। मिली जानकारी के मुताबिक कनखल स्थित वाल्मीकि आश्रम के महंत स्वामी नित्यानंद की कोविड के दौरान 2021 में मौत के बाद उनके शोणित भंडारे के दिन अभियुक्त की मुलाकात पीड़िता साध्वी से हुई, जो कुछ दिनों की मुलाकात के बाद अच्छी बातचीत में बदल गई और महंत स्वामी नित्यानंद की मृत्यु के बाद वाल्मीकि आश्रम के ट्रस्ट में पीड़िता साध्वी को अध्यक्ष चुना गया और साध्वी द्वारा अभियुक्त अशोक कुमार वर्मा को ट्रस्ट का महासचिव बना दिया गया, जो अब महासचिव होने के कारण आश्रम में ही रहने लगा, जहां आश्रम में रहने के दौरान दोनों में नजदीकियां बढ़ गई। वक्त बीतने के साथ साथ अभियुक्त आश्रम की गद्दी में बैठने का प्रबल दावेदार बन रहा था, जिससे सीधे सीधे साध्वी का नुकसान होना तय था, जिस कारण धीरे धीरे ये बात साध्वी को बुरी लगने लगी। बता दें, साल 2022 में स्वामी नित्यानंद की पहली पुण्यतिथि पर सा, पीड़ित साध्वी द्वारा सबके सामने अभियुक्त को बेइज्जत करते हुए महासचिव के पद से हटा दिया गया। अभियुक्त द्वारा इस दौरान आश्रम में पुनः आने का प्रयास किया गया, लेकिन साध्वी ने स्पष्ट रूप से मना कर दिया, जिससे आहत होकर उसने ये कदम उठाया। बहरहाल, कनखल स्थित आश्रम की संपत्ति पर कब्जे की नीयत से ट्रस्ट की अध्यक्ष साध्वी से दुष्कर्म कर अश्लील वीडियो बनाकर वायरल करने के आरोपी वकील से बाबा बने ट्रस्ट के पूर्व महासचिव को कनखल पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है।